नमस्ते तो अभी यह जो भाग है उसमें आपको दूसरे परामर्श है जैसे आपने स्किल तो सिख लिया कि बच्चे को कैसे लाना है चाती को कैसे पकड़ना है वो सब आपने सिख लिया लेकिन अभी यह भाग में आपको और क्या परामर्श मा को बताना है क्योंकि अगर आपने मा को यह सब परामर्श नहीं दिये तो उसे पता नहीं चलेगा कि और क्या-क्या ध्यान रतना है मतलब स्किल तो आपने सिखा दे लेकिन दूसरे जो परामर्श है वो जो वह बहुत ही महत्वख है तो सबसे पहले तो आपको मा को बताना है कि 24 गंटे में लगपक 10 से 12 टाइम आपको दूद पिलाना है तो और जैसे मैंने बताया कि रात में अगर 3 गंटे के बार बच्चा नहीं उठ रहा है तो उसको उठा के दूद पिलाओं हम लोग ने देखा ह है हमेशा देखा हुआ है कि जो बचा रात में ज्यादा दूद पिता है उसका वजन बहुत अच्छा बढ़ता है क्योंकि रात में एक अपना हॉर्मोन है प्रोलैक्टिन करके वह प्रोलैक्टिन के मात्र रात में बहुत ज्यादा होती है तो वह प्रोलैक्टिन क्या होता ह और उसे वह दूद बनेगा ठीक है तो राप में 3-4 टाइम दूद पिलाना है और 24 गंटे में लगबख 10-12 टाइम दूद पिलाना है तो वह आपको वह सला देने मापको जरूरी है दूसरा क्या है कि बहुत टाइम ऐसा होता है कि जैसे आपको तो मालूम है कि जो आगे का उसमें पानी और प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होती है, लेकिन जो पीछे का दूद आता है, वो एकदम घाडा होता है, तो घाडा मतलब उसमें जो वसा होता है, जो चर्बी होती है, फैट होता है, उसकी मात्रा बहुत ज्यादा होती है, और यह जो वसा है, जो फैट है, जो Omega three जो होती जयदा मात्रिम मां के» तू होना कि धुट में और और यह omega 3 चरवी है ऐ आप로 मालोonद भी ऊचरवी एक के बैदे ह्ट्डु होता है ब्रेन होता है वह ब्रेन के लिए system हे फिरल है घ्रका है लेकिन उसके जो दिमाग का IQ है वो भी बढ़ेगा, क्योंकि ओमेगा 3 is very important, बहुत उपयोगी चीज है बच्चे के मेदु के लिए, उसकी आँख के लिए भी ओमेगा 3 चरबी है, वो बहुत ही जरूरत है, और बच्चे के जो रुदय है, रुदय के लिए भी ओमेगा 3 बहु अगर आप बोलेंगे कि एक बाजुस्तन खाली हुआ तो उससे पता नहीं चलेगा, कभी-कभी वो क्या करेगी, वो बोलेगी हाँ, हो गया, क्योंकि क्या हो रहा है कि वो दूसरा जुस्तन जो भारी है, उसकी तुलना में वो सोच रही कि यह अभी कम है, तो उसे हमेशा व बोलो कि इतनी जल्ड बाजी में वो बच्चे को यह बाजुसे लेकर दूसरे बाजुस ना लेकर जाए, क्योंकि उसमें क्या होगा कि वो जो पीछे का दूद है, वो पीछे का दूद रहे जाएगा और बच्चे को उसका वजन बढ़ेगा नहीं, तो मा को बताना है कि बच्चे को निकालना है, लेकिन बच्चे को निकालना है, उसको क्या करना है, मा को देखना है कि वरच्छाती में पीछे का दूद है कि नहीं, तो उसके लिए पे बहुत अच्छी टेक्नीक है, वो आपको मैं सिखाऊंगे कि मा का दूद कैसे थोड़ा निकालना है, तो मा मा को क्या करना है कि उसकी 2 इंगलीज से दूर मां पर माके उंगला होनी चाहिए और वो क्या करेगी ब्रेस्टर को थोड़ा पीछे की और दबाएगी जैसे पीछे की तरह और मैं दबा रहे हु म стать сильなん पसलिया है वह बाजू की तरह मैं दभा रहे हूँ और फिर उसको थोड़ा दबाकी थोड़ा देख रहेूं ठीक है लेकिन उसमें तीन स्टेपस है कौः से थीन स्टेपस है पीछे की तरफ शालती की जो आहां-पर पसली है घडी है वहां पर पीछे की तरफ पहले लेके जाना है फिर अंदर की तरफ दबाना है और फिर छोड़ देना है त्थीक है आपको ऐसा नहीं करना है कि यह अफ किर आप Milking करेंगे तो वो दूद बाहर निकलेगा नहीं तो यह जिब बिल्कुल यह उंगली हिलनी नहीं चाहिए ठीक है तो यह है अगर माने सपोस्त दूद निकाला और उसे लगा कि वह जो दूद एकदम पतला है यह एकदम फास्ट आ रहा है बहुत बहुत मात्रा में आ रहा है लेकिन पतला है उसका मतलब यह थोड़ा सा घाड़ा नहीं यह जैसे आपको मालूम है कि जैसे हम दूद करम करते हैं और वो दूद में पानी डाल देया भाया ने तो हम लोगो तुरंद पता लग रहा है तो अगर घाड़ा होगा मलाई वाला होगा तो एकदम घाड़ा होगा उसका रंग भी अलग होगा तो मा को वह सिकाना है कि पतला अब होगा गाड़ा दूद अभी भी बागी है तो बच्चे को वही बाजू से दूद पिलाना है ठीक है और अगर पीछे का दूद आ रहा है लेकिन बहौट मात्रमें आ रहारा है बतला बहुत दो-तीन सेर आ रही है रहीै बहुत ऐसा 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 फास्ट दूद को भी जहAR तो वही बाजु से बच्चे को दूद पिलाना है ठीक है तो वह तो हो गया आपका एक बाजु का दूद अभी हो गया अगर आपको लगए कि मां को लगी कि अभी दूद हा रहा है गाड़ा लेकिन सिर्फ 2 या 3 डॉप्स आ रहे बहुत कम मात्रमे दूद आ रहा है तो वह ट मा को देना है, अगर बच्ची को भूख नहीं होगी, तो बच्चा लेगा नहीं, अगर भूख नहीं होगी, तो मुझ बन कर देगा, वो मुझ ऐसे हटा देगा, वो मुझ खोलेगा ही नहीं, ठीक है, लेकिन वो बच्ची को सोच निदो की उसको भूख है की नहीं, मा को तो मां को offer करना ही है ठीक है जैसे हम लोग भी जबी किसी के घर में जाते तो हम लोग को भी जबी खाने बैठते तो सब लोग गोलती है नहीं खाओ खाओ अगर आपको भूग नहीं तो नहीं खाएंगे लेकिन वो तो हमेशा हम लोग को offer करते हैं उसी थरह मां को अपना stunt चीकर स्तन का दूद का importance ठीक है अभी क्या हो गया कि सब्सक्राइब बच्चा यहां पर सो गया आपने बच्चे को एक बाजू से दूद पिलाया और वो सो रहा है तो आपको बच्चे को तुरंद ही जगाना है क्योंकि अगर बच्चे को पूरा टाइम यहां पर लगाते लगा यहां यहां इसाफ रहेच है आपको लगने नहीं थोड़ा दूद यहां पी जगाएर तो उसमें क्योंकि बहुत टाइम चला जाएगा और आपको बहुत टाइम तक ब्रेस फिडिंग नहीं श्कान नहीं करा घांड़ा द तो आपको टुरंद ही बच्चे को उठाने या तो उसका पीछे तोड़ा एंगली लगा सकते हैं या तो उसके जो अगर बच्चा नहीं उठ रहा है तो आपको जो बच्चा है जो स्तन पर लगा हुआ है उसका जुडाव निकालना पड़ेगा तो उसका जुडाव निकालने के लिए, आपको क्या करना पड़ेगा? कि आपकी जो मा की छूटे उंगली है, वो उसके बच्चे की मूँ में उसको डालना पड़ेगा और उसका जो suction है, जो बहुत attach हुआ है, जुडाव हुआ है, वो जुडाव को निकालके बच्चे को बाहर निकालना पड़ेगा, तो यह important चीज है कि आपको ध्यान में रखते हैं, अगर आप बच्चे को ऐसे निकाल दिया, तो क्या होगा, कि मा का जो निपल है, वहाँ पे एकडम लाल हो जाएगा ओर उसे जयक हो जाएगा तो बच्चे को ऐसे awareness नहीं है, उसका मुह खोल के उंगली डाल के खोलना, फिर बच्चे को बाहर निकालना अटीक है, तो यह तो होगिया आपका बच्चे को कैसे निकालना है, फिर सको उठाने के लिए बच्चा फिर बी तो वही पुजिशन में बच्चे को लाना है उसको बिठाना है आपकी गोदी में ठीक है एक दम बेजिकली अच्छी तरह उसको सपोर्ट एना है पीछे से हाथ आप उसके पीठ पे रख सकते हो उसको थप थपाने की जरूत नहीं है और आगे का जो हाथ है वो कान के आगे आ की बाद रखना और आपकी जो हातेली है वो बच्चे के चाहती पे आएगि ठीक है तो वहाँ पर पूरा बच्चे का जो पोरा बौडी का जो सपोर्ट है भोकी रागे का ओएगा और थोड़ा आगे करेंगे तो क्या होगा वो बच्चा तुरंती वो धकार लेगा ठीक है और रहने और नौर्मलली क्यों निपकलान कि बहुत अची थर हृ तो अगर बत्चा सिनिफ निपल फीडिंग कर रहा है तो निपल फीडिंग में आपको बच्ची को बहुत उसमें गैस होगा कorarब करकि ओपल फी ऐनि टुस रहा है निपल चूसेगा थो वाजू तुर्ण आहनु उसा costing नहीं है। उसका मतलब मा को बोलो इसका जुड़ा बहुत अच्छा था चिंता मत करो पार बिल्कुल ₹ लेकिन दो 3 मेत तक तक थोड़ा सा उसको आराम दो तीक है उसको तोड़ा रिलैकस करूप और फिर थोड़ा आगे की टरफ जुकाऊं और फिर उसको दो मिट में अगर हो गया तो फिर उसका ब्रेस्पीडिंग हो गया ठीक है अभी चलो यह हो गया अपका बच्चा वापस जग गया एक बच्चा जग गया तो आपको मा को बताना है कि यहां पे देख लो कि दूद है कि नहीं अगर दूद नहीं है उसका मतलब वो भी दूसरी बाजी हो बच्चे को जीट खिला से के लिए ठीक है तो यह तो हो गया आपकी कि अगर बच्चा सो गया तो क्या करना है यह एक बच्च्छा के यह दो तो गए में अगजी का और के कुछ बच्चे का यह बैकर बच्चे की जो गर्धन हे वह िची तरफ जुकी हुई गुण भी एप है तो यह कहाए इसा होता है typ अब च सबक्रेने के अंपर हो जाती सो आपको भी क्या करना को थोड़ा दूसरे स्तन के रu हां पर लेके जाना है और फिर समय ऑपर करनी है वह इускना सब्सक्रें में यह पूर जाएगा और इसमें जब ऐसा होगा तो उसके देखे नाख पिलकुल बाहर की तरफ है तो ऐसे आपको क्या करना है अभी जैसे मैं आपको मेरे पर दिखा रही हूँ कि सब्सक्राइब बच्चा अगर उसका नाख डब रहा है तो उसको थोड़ा दूसरी और लेकी जाए दू पर रही है तो आपको यह द्यान में रखना है कि आपको यह कर सकते हैं दूसरा क्या है कि आपको मा को थोड़ा टेंशन आपको उसका कम करना है तो मा को बताना है कि जबी जबी नाख दब रहा है तो जैसे आप दबाएंगे अगर नाख ऐसा दबा तो उसका मतलब आप और बच्ची की चिंटा मत करो, वो क्या करेगा, जैसे अगर नाक उसका बन हो गया, तो वो बच्चा छोड़ देगा, वो बहुत, बहुत स्मार्ट है, वो चालाक है, बिल्कुल चालाक है, चीक है, तो मा को बोलो कि थोड़ा इतना टेंशन मत करे, क्योंकि वो टेंशन करेग तो यह सारे प्रॉब्लम्स आपके सॉल हो जाएंगे, तो सबसे फिल अगेर बापस मैं बोल रही हूं, जब बच्चे को आप ला रहे हो स्तन पे, तो उसका जो गर्दन है, थोड़ा पीछे की और लाएंगे, तो यह नाक भार हो रहा है, ठीक है, स्तन के उपर नहीं वो ट स्तन पे ला रहे हो, ठीक है, तो यह हो गया आपका नाक का प्रॉब्लम्स, ठीक है, दूसरा एक प्रॉब्लम्स है, वो आपको ध्यान में रखता है कि बहुत टाइम जभी बच्चा दूद पी रहा है, और जभी आप उसको जाच रहे हो, कि बच्चा स्तन से बरोबर हो सकते हैं, पहला प्रॉब्लम्स कि अगर बच्चे ने सिर्फ निपल लाच किया, तो अगर सिर्फ निपल लाच किया, सिर्फ निपल पे उसके मुह जुड़ा, निपल का और बच्चे का जुड़ा है, बच्चे के मुह का, तो वो निपल लाच से बच्चे को उसके पड़ेंगे मतलब अगर उपर काला भाग अरिवला का उपर काला भाग गाया तो वहां पर प्रॉब्लेम होगा ठीक है तीसरा पॉइंट है कि एगर बच्चा बहुत दूर है मां से बहुत दूर है जैसे मुझ तो बड़ा है लेकिन उसके होड दिकरें उसकी ठुड़ी दिक अब करते है कि कौनसे कौनसे अगर प्रोब्लेम होंगे तो बच्चे के मुझ में कड़ें पडेंगे एक तो है कि वह सिर्फ निपल लाज कर रहा है ठीक है दूसरा पॉइंट है कि ऊपर का कला BHAGH गाया है इसकी मुझ में ठीक है तीसरा पॉइंट है कि वह बहुत दूर है मतलब you know, होट भी दूर है, उसकी थुड़ी भी दूर है, पुरा दिख रहा है, वो तीन प्रॉब्लिम होंगे, तो बच्चे के मुह में कड़े पड़ेंगे, तो आपको वो प्रॉब्लिम फिक्स करना है, अभी आपको मालूम है कैसे वो फिक्स करना है, ठीक है? तो वो हो गया आपका मुह में खट्डे ना होने की मलब क्या कर सकते है अभी आपने मा को बताना है कि 6 महिने तक सिर्फ मा का दूद ठीक है कुछ भी जरूद नहीं है गुट्टी की जरूद नहीं है पानी की जरूद नहीं है गाय का दूद की जरूद की जरूद नहीं है जो तो वीटमिन्स अगर दॉक्टर दे रहा है तो वीटमिन्स देना है, बाकि और किसी की भी ज़रूत नहीं है, ठीक अगर बच्चे को बिमारी हो गई और कुछ प्रॉब्लम हो तो जो डॉक्टर बोल रहा है वो इलाज कराना ज़रूरी है, लेकिन बाकि की जो पानी भी बोलत सकता है उसके सहट पर रुक्सान हो सकता है ठीक है तो वो आपको ध्यान में रखना है और दूसरे ध्यान में रखना है कि छे महिने के बाद उपर का मलब घर का जो खाना होता है छे महिना है समाप्थ होने के बाद आपको घर का खाना चालू करना है ठीक है तो वो तो मैं आप बच्ची की हाइट बढ़ती है वो ठीक है वो अच्छा थोड़ा उसको जदया बुख लगती है तो कौनसे टाइम पर दो हफता है य। छे हफता है तीन मैने पर बच्चे को उसकी ग्रोथ, उसका विकास बहुत चल्ली होता है तो तो वो टाइम पर आपको पहले ही मा को बता अगर आप यह बता देंगी तो मा को पता चले हो रहा है तो अभी मुझे जादा दूध देने की जडरूत है वर्न mother cannot play a बच्चे को भूख लग रही हो, मेरा दूद नहीं आ रहा है, तो वो क्या करेगी? उपर का दूद चालो करेगी, गाय का दूद चालो करेगी, फॉर्मिला चालो करेगी, तो यह सब ना होए, इसलिए आपको सबसे पहले ही उसको बता जाना है, कि यह होगा, और आपको यह कर पिता है, तीन-चार बार आदा जे गंटे पे उठेगा और अच्छी तरह दूद पेगा, तो उसको हम लोग बोलते हैं, क्लस्टर मतलब बहुत टाइम, मतलब 1-2 गंटे में 3-4 बार उसने दूद पी लिया, तो अगर वो टाइम पे अगर बच्चे ने अच्छी तरह दू पी लिया है, तो फिर उसको गड़ी-गड़ी उठाने की जरूद नहीं है, ठीक है, और मेरा कहने का मतलब यह है कि उसकी जो आगले, जो आगे के भूख के जो संकित है, वो आपको समझना है और मा को समझाना है, क्योंकि जब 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 उसको पहली भूख के टाइम पे जब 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 आपको दूद देना है, ठीक है? तो यह हो गए आपके पूरे 45 बिंदू है, परामर्श है, अगर आपको कोई भी सवाल है, कोई भी अगर प्रशन है, तो आप एमेल भेड सकते हैं, हमारे टीए मुझे बताएंगे कि कुछ भी प्रॉब्लम है, और हमारा एक सेशन ऐसा भी हो कि अगले प्रॉब्ली जो नेक्स सेमेस्टर आएगा है, तो मैं सारे हिंदी में सेशन भी लूँगी, यह टाइम में हमारा इंगलिश का है, लेकिन बहुत इजी लैंग्विज में है, हमारे पास जो टुटॉरल से वो हिंदी में भी है, तो आपको आप इंगलिश कि अगले पास जो आपको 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 आ